नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है public Asia News में। रविवार की रात आंध्र प्रदेश में विजयनगरम जिले के कंटाकपल्ली और अलामंदा के बीच हुए ट्रेन हादसे में मरने वालों की गिनती बढ़कर चौदह हो गई है। जिला कलेक्टर नागलक्ष्मी ने कहा कि दुर्घटना में मरने वालों की संख्या बढ़कर चौदह हो गई है। वहीं अन्य कई घायलों को विजयनगरम के अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनमें चार की हालत गंभीर बताई जा रही है। सूत्रों के अनुसार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी घटनास्थल का दौरा करेंगे और अस्पताल में भर्ती घायलों से मिलेंगे। रेलवे अधिकारियों ने बताया कि विशाखापट्टनम पलासा ट्रेन की 11 बोगियों को अलामंदा स्टेशन और विशाखापट्टनम एनडीआरएफ और एसडीआरएफ कर्मियों के साथ बचाव और राहत अभियान चलाया जा रहा है। सभी आवश्यक सामानों को दुर्घटना स्थल पर पहुंचाया गया है। बता दें, इस ट्रेन हादसे में तीन बोगियां पूरी तरह से पिचक गईं। वहीं पटरियों की मरम्मत का कार्य भी फुर्ती से किया जा रहा है। रविवार की शाम Visakhapatnam Rayagada 08504 passenger train ने विशाखापट्टनम पलासा पैसेंजर ट्रेन को पीछे से टक्कर मार दी। इस दुर्घटना में कुछ डिब्बे साइड ट्रैक पर खड़ी मालगाड़ी के डिब्बों पर गिर गए। इस हादसे के बाद रूट की 33 ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं। वहीं कई ट्रेनों को डाइवर्ट भी कर दिया गया है। ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें public Asia News. धन्यवाद।